हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. South Western Railway में दोस्तों वैकेंसी निकली हुई है, अच्छी खासी वैकेंसीज हैं और जो आईटीआई होल्डर हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटी है कि रेलवे में आप वर्क करो, राइट। इसमें जो प्रोफाइल है वो Fitter के लिए है, welder, RAC, right, electrician, turner, carpenter, mechanics, painter, various profile हैं। और पांच जो है जोन में, जो साउथ के पांच जोन हैं वहाँ पे निकली हुई है अप्रेंटिसशिप के लिए, राइट। वन ईयर का ये ट्रेनिंग पीरियड होगा, you will get salary, आपको सैलरी भी मिलेगा। कोई भी रिटन एग्जामिनेशन नहीं है, कोई इंटरव्यू नहीं है। आपका जो टेंथ और या ट्वेल्थ है ना, अगर ट्वेल्थ नहीं किया है, टेंथ प्लस आईटीआई तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ten plus two plus ITI है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके बेसिस पे आपका फिफ्टी परसेंट टेंथ का लिया जाएगा और आईटीआई का फिफ्टी परसेंट, उसका एवरेज निकाल के जो है आपका मेरिट लिस्ट प्रिपेयर्ड किया जाएगा, राइट। अब हम देखेंगे इसमें कैसे फॉर्म फिल करना है, एग्जामिनेशन फ़ी क्या है, किसके लिए एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है, राइट, किन किन जोनों में जो है आपकी Apprentice के लिए वैकेंसी निकली हुई है, कितनी वैकेंसी है, लाइक Fitter के लिए कितना होगा, वेल्डर के लिए कितना है, सारा कुछ हम स्टेप्स वाइज डिस्कस करेंगे दोस्तों इसमें, राइट। और वीडियो के लास्ट में जो है आईटीआई जैसी है, आईटीआई, डिप्लोमा, इन सबसे रिलेटेड जो है Apprentice के लिए और जॉब के लिए, राइट, जैसे कि Fitter के जॉब के लिए वैकेंसी निकली हुई है, वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में स्क्रीन पर डाल दूंगा, तो आप वो देख सकते हैं। तो आपके पास अभी चार ऑप्शंस हैं, एक South Western Railway में Apprentice के लिए है, उसके बाद तीन और नोटिफिकेशन वीडियो के लास्ट में मिलेगा, जिसमें कि एक Apprentice के लिए होगा और दो जो है जॉब के लिए होगा, आईटीआई या डिप्लोमा होल्डर के लिए जॉब के लिए होगा, राइट, परमानेंट जॉब के लिए। तो हम इसमें देखते हैं कैसे करना है। उससे पहले डिस्कस करने से पहले अगर आप education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए, ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन हो, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का हो या स्टेट गवर्नमेंट का हो, आपको एवरीडे मिलता रहे, राइट। चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में। ये देखिए, South Western Railway tenth दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है और ये नाइन्थ जनवरी तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। वेबसाइट है W W dot R R C H U B L I dot in, right. अब देखिए इसमें जो है मेरिट यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है, after preparation of merit list the candidate, अब मेरिट लिस्ट जब प्रिपेयर्ड हो जाएगा तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए फिजिकल जाना पड़ेगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए, हुबली डिवीज़न में जो वैकेंसीज़ हैं हंड्रेड एंड फिफ्टी एट, एक सौ अंठावन वैकेंसीज़ हैं। Fitter के लिए जो है टोटल वैकेंसी जो है यहाँ पे वन फिफ्टी वन दिया गया है, वेल्डर के लिए फाइव दिया गया है, Electrician के लिए सेवेंटी सिक्स दिया गया है, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग मैकेनिक के लिए 16 दिया गया है। Programming and system administration assistant के लिए 39 दिया हुआ है। टोटल 287 वैकेंसीज हैं। हुबली डिवीज़न में 287 वैकेंसीज, यहाँ ब्रेकअप दिया गया है। आ, कितना किसके लिए है, किस रीजन, जैसे एससी के लिए कितना है, ओबीसी के लिए कितना है, जनरल के लिए कितना है, राइट। तो ओबीसी के लिए यहाँ पे 65 है, एसटी के लिए 21, एससी के लिए 43, 158 है जनरल के लिए। उसके बाद इसमें वन ईयर का ट्रेनिंग पीरियड होगा, जैसे Fitter हो गया, गैस वेल्डर, Electrician, रेफ्रिजरेशन। अब दूसरा देखते हैं हम जिसमें कि कैरेज रिपेयर वर्कशॉप हुबली, इसमें टोटल है 217, 217 वैकेंसीज हैं, जिसमें जनरल के लिए 112, एससी के लिए 31, एसटी के लिए सोलह, सोलह, ओबीसी के लिए 58, राइट। इसमें जो है welder, mechanic, machinist, fitter, turner, electrician, carpenter, painter, उसके बाद programming and system administrative assistant, total one year का आपका ट्रेनिंग पीरियड है। इसमें आपको सैलरी इसके दौरान मिलेगा it's nine thousand rupees per month. अगर आपका जो है रेलवे में आपका Apprentice का ट्रेनिंग आप ले लेते हैं तो आपकी जॉब फिक्स है, है ना। आपकी जो वैल्यू है, अगर आप मार्केट में भी जाओगे प्राइवेट सेक्टर में तो आपकी सैलरी अच्छी खासी होगी। मतलब स्टार्टिंग सैलरी अगर आप वन ईयर का कर लेते हो तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी अराउंड 25 होगा मिनिमम प्राइवेट सेक्टर में, अगर आप आईटीआई रेलवे से करके आते हो तो, राइट। उसके बाद देखिए बेंगलुरु डिवीज़न में जो है 280 वैकेंसीज हैं, जिसमें कि जनरल के लिए 138 है, एससी के लिए 44 है, एसटी के लिए 23 है, ओबीसी के लिए 75 है। वन ईयर का ट्रेनिंग पीरियड है। इसमें Fitter डीजल लोकोमोटिव सेट के लिए, Electricians डीजल लोकोमोटिव सेट के लिए, electricians general, fitter carriage and wagon के लिए, programming and system administration assistant, welder, fitter, right. इसमें है 280 वैकेंसीज। उसके बाद मैसूर डिवीज़न के लिए जो है 177 वैकेंसीज हैं। Fitter, welder, electricians, programming and system administrative assistant, stenographer. तो इसमें देखिए जो वैकेंसीज़ हैं 177 है, आप देख सकते हैं। वन ईयर का इसमें भी ट्रेनिंग पीरियड है। सेंट्रल वर्कशॉप मैसूर, इसमें 43 वैकेंसीज हैं। Fitter, turner, mechanics, welder, electrician, painter and programming and system administrative assistant के लिए। तो total around more than thousand vacancies हैं इसमें, और सबके लिए वन ईयर का ट्रेनिंग पीरियड है पीरियड है।
और इसमें आईटीआई चाहिए सब में। जैसे Fitter से अगर है, Fitter में आप अप्लाई करें तो Fitter में आईटीआई चाहिए, अगर आप वेल्डर हैं तो वेल्डर में आईटीआई चाहिए, कारपेंटर हैं, पेंटर हैं, राइट। तो इस सब कंसर्न डिपार्टमेंट में आपका आईटीआई चाहिए टेंथ के बाद या ट्वेल्थ के बाद। अगर आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा, जैसे कि सपोज कीजिए आपका सिक्सटी परसेंट टेंथ में है और आईटीआई में फोर्टी परसेंट है, तो सिक्सटी परसेंट का फिफ्टी परसेंट लिया जाएगा तो थर्टी परसेंट वो हो गया, और अगर आपका आईटीआई में फोर्टी परसेंट है तो उसका ट्वेंटी परसेंट लिया जाएगा, तो ट्वेंटी और थर्टी फिफ्टी परसेंट जो है आपका ओवरऑल हो गया। तो इस पर कट ऑफ तैयार होगा कि आपका सिलेक्शन होता है कि नहीं। जिसका ज़्यादा होगा एवरेज निकलेगा तो उसका जो है प्रिपरेशन के लिए आ जाएगा कि हाँ आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आ जाओ। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पंद्रह मिनिमम एज है, मैक्सिमम ट्वेंटी फोर एज रखा गया है। एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर एक्स्ट्रा दिया गया है और थ्री ईयर ओ बी सी के लिए दिया गया है। जो डिसेबल पर्सन है उनको टेन ईयर एक्स्ट्रा दिया गया है, राइट। अब देखते हैं इसमें एग्जामिनेशन फ़ी हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने होंगे और जो S C S T women candidate और डिसेबल कैंडिडेट हैं उनको कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं है। हाउ टू अप्लाई, आपको विजिट करना पड़ेगा W W dot R R C H U B L I dot in. यहाँ जाके जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन पे जाके आप जो है आप अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए हेल्प, अगर कोई डाउट है तो आप ईमेल कर सकते हैं, ईमेल आईडी यहाँ पे दिया गया है, या आप डायरेक्ट मुझे आप मेल कर सकते, कमेंट कर सकते हैं, राइट, जिसके थ्रू मैं आपको एज सुन एज पॉसिबल आपको रिस्पॉन्स करूँगा, right. So all the best for your selection process. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ई education चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी जो स्क्रीन पर तीन वीडियो दिख रहा है इसमें Apprentice के लिए भी है और जॉब के लिए भी है, तो आप इसको वीडियो को ज़रूर देखें और अप्लाई करें। So thank you for watching this video and don't forget to subscribe this channel. Thank you.